कितने आदमी थे?
यह डायलॉग सुनते ही दिमाग में फिल्म शोले के गब्बर सिंह आ जाते हैं, और हो भी क्यों नहीं, अमजद खान ने इस रोल को बड़ी शिद्दत से जो निभाया था। एक्टर ने इस रोल के लिए खुद को ऐसा ढाला कि फिल्म रिलीज के 45 साल बाद भी गब्बर सिंह को हर कोई जानता है। 1975 में रिलीज हुई फिल्म शोले सिनेमा के इतिहास की सबसे सफल फिल्मों में से एक है। फिल्म की सफलता ऐसी है कि आज भी फिल्म के डायलॉग्स ताजा लगते हैं। फिल्म की कहानी और गाने ही नहीं बल्कि फिल्म के डायलॉग्स भी आज भी लोगों को याद हैं। हालांकि इस फिल्म को करने से पहले अमजद खान एक आम कलाकार हुआ करते थे। उस दौरान वह बेहद तंगी से गुजर रहे थे। विलेन बनकर लोगों का मनोरंजन करने वाले अमजद खान का जीवन बेहद दुखद रहा है। आज हम आपको अमजद खान से जुड़ा एक ऐसा किस्सा बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी आश्चर्यचकित हो जाएंगे। यूं तो एक्टर ने अपने करियर में 132 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। इनमें से उनकी सबसे लोकप्रिय फिल्म शोले है, जिसमें उन्होंने गब्बर सिंह का किरदार निभाया। हालांकि इस फिल्म को करने से पहले अमजद खान की आर्थिक हालत इतनी खराब थी कि उनके पास दर्द से तड़प रही अपनी पत्नी का अस्पताल का बिल चुकाने तक के लिए पैसे नहीं थे। इस दर्दनाक याद से जुड़ा एक किस्सा अमजद खान के बेटे शादाब खान ने अपने एक इंटरव्यू में किया था। उन्होंने बताया कि उनके परिवार की आर्थिक स्थिति इतनी खराब थी कि उनके पास अस्पताल का बिल चुकाने तक के पैसे नहीं थे। दरअसल ये उस वक्त की बात है जब आर्थिक तंगी से जूझ रही अमजद खान की पत्नी बच्चे को जन्म देने वाली थी और अस्पताल में भर्ती थी। बेटे को जन्म देने के बाद एक्टर की पत्नी कई दिनों तक अस्पताल में रही, लेकिन एक्टर उन्हें लेने नहीं आ पाए, जिसके पीछे वजह यह थी कि एक्टर के पास अस्पताल का बिल चुकाने के लिए पैसे नहीं थे और इस वजह से वह शर्म के कारण अपनी पत्नी से नजरें नहीं मिला पा रहे थे। इसी वजह के चलते अमजद ने अपने बेटे को कई दिनों तक देखा तक नहीं था। जैसे ही फिल्म हिंदुस्तान की कसम के डायरेक्टर चेतन आनंद को एक्टर की आर्थिक तंगी के बारे में पता चला तो वह तुरंत अमजद खान की मदद के लिए पहुंच गए। चेतन आनंद ने अमजद खान को 400 रुपये दिए ताकि वह अस्पताल का बिल चुका सकें और पत्नी और बच्चों को छुट्टी दिलाकर घर ले जाएं। हालांकि दिलचस्प बात यह है कि जिस दिन एक्टर की पत्नी और उनका बेटा अस्पताल से घर गए, उसी दिन एक्टर ने फिल्म शोले साइन की थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि गब्बर सिंह के किरदार के लिए अमजद खान मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे। उनसे पहले अभिनेता डैनी को ये रोल ऑफर हुआ था। इतना ही नहीं, डैनी समेत शोले की स्टार कास्ट की फोटो भी स्क्रीन मैगजीन के कवर पर छप चुकी थी। लेकिन उस दौरान डैनी को फिरोज खान की फिल्म धर्मात्मा की शूटिंग के लिए अफगानिस्तान जाना था, जिसके कारण उन्हें शोले छोड़नी पड़ी थी। जिसके बाद संजीव कुमार और अमिताभ बच्चन तक इस रोल को करने को तैयार थे, लेकिन सलीम खान ने इस रोल के लिए अमजद खान का नाम सजेस्ट किया, जिसके बाद फिल्म के डायरेक्टर रमेश सिप्पी ने उन्हें फिल्म में कास्ट कर लिया था। आगे की कहानी तो आप जानते ही हैं कि यह फिल्म बड़े पर्दे पर कितनी बड़ी हिट रही। वहीं गब्बर के किरदार में अमजद को भी जनता का खूब प्यार मिला और इस फिल्म से वह रातों रात बड़े पर्दे पर मशहूर हो गए थे। आपको बॉलीवुड का यह किस्सा कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।